समस्तिपूर में इन दिनों अपराधियों का मनोवल काफी बढ़ा हुआ है ताजा मामला ताजपूर थाना के मोतिपूर सब्जी मंदी के पास की है जहां बाइक सवार दो अपराधियों ने एक चलती बस का काफी देर तक पीछा किया फिर बस धीमी होते ही बस पर तावर तोर फाइरिंग शुरू कर दी बस के चालक को दो गोली लगी जबकि फाइरिंग से बस में सवार यात्रियों में भगदर मच गया जखमी चालक को पहले ताजपूर रेफर अस्पताल में भरती कराया गया फिर समस्तिपूर सदर अस्पताल रेफर किया गया है मौके पर पुलिस पहुच कर मामले की तफ्तिस कर रही है अप राध्यों दौरा इस घटना को लूट पार्ट की नियत से अत्वा किसी अदावत से अंजाम दिया गया है इसका खुलासा फिवान नहीं हो पाया है वहीं इस घटना से आक्रोशित लोगों ने ताजपूर के कोल्ड स्टोर चौक पर NH 28 को जाम कर दिया है वहीं मौके पर स्थाने प्रशासन पहुच कर लोगों को समझाने की कोशिश में जुटी हुई है करने हैं हम लोग तो पखरने के चकर में यहां पर देख रहे हैं कि लोग रोट जाम कर देख दिया है पहले रोट जांद वना है। उसके बाद करने के पर वाइग करें। भाब की घटना है शुबह की घटना है। क्या स्थिति है अभी इसको बोली लगे। बोली लगा तो भी दहुम्लों ठाज़में कर रहा है। उसको पर आगा बड़ाव हुआ है। पराव गय थे घटना करना है यह दिन दहारे बोली सात बजे सुबा में मारा गिया ड्राइबर को बस ड्राइबर को बस ड्राइबर का क्या गलती है बताइए यह कोई बात नहीं हुई जो एक सो जान गोजो की मिलें है ये सुबा साथ बजे का घटना है आज का ये सब्जी मंडी से आगे यहा पे तेल कटिया होता है वहापर गटना हो तीयपूर कहा जाता है मांग है कि बाई यो गोली चलाए है गोली यो मारे है त्यारे को पकड़ा जाए दिन दहरे गोली मार के मोटर साइकल से भाग जाना तीन में सुबा साथ बजे परसासल कहां रहता है बताईए इस बात को हर आदम हर आदमी को तबाई होता भोली मार देना सरकार है यह कमा सरकार है तिन दहरें गोली मार देता है किसी कुपिक आदमी को गरीब आदमी को कोली चल दा है, मार रहा है अपना पर्टा देजी महम्मध आजाद, ताशपूर